वर्ड पॉपलेशन डे के ओकेशन पर यूपी के सीएम योगी आदित नाथ ने कुछ न्यू पॉपलेशन कंट्रोल यानि की जन संख्या नियंतरण के कुछ न्यू पॉलिसी इंट्रड्यूस कियें और इस पूरी पॉलिसी का मेन हाइलाइट ये है कि जिन किसी के भी दो से जाधा बच्चे होंगे वो लोग गॉपलेशन के लिए अपलाएं नहीं कर पाएंगे यानि कि सरकारी नौक्रियों में नहीं मिल पाएंगे 11 जुलाइ वर्ल पॉपॉलेशन डे के ओकेजिन पर योगी अधित्यनार जी की गवर्मेंट ने एक नई पॉपॉलेशन कंट्रोल पॉलिसी अनौन्स किये और इस चीज़ पर Nationalist Congress Party के चीफ शरत पवार ने भी ये कहा है कि यूपी की बढ़ती हुई पॉपॉलेशन को कंट्रोल करना आज की डेट में सबसे ज्यादा important काम है और हमेशा की तरह काफी लोग इस पॉलिसी के आजाने से खुश हैं और काफी लोग नाखुश पर ये अच्छली पॉपॉलेशन राफ्ट बिल है क्या ये बिल बेसिकली टू चाइल्ड पॉलिसी को एम करता है यानि कि जिनके भी दो से जादा बच्चे होंगे वो लोगों को तीन चीज़े में ली फेस करनी पड़ेगी नमबर वन उसे लोकल बॉडिस के चनाव में खड़े होने नहीं मिलेगा नमबर टू उसे गॉवर्मेंट जॉब्स के लिए अपलाय करने नहीं मिलेगा और नमबर थ्री उसे किसी भी तरह की सबसेडरी नहीं मिलेगा बेसिकली ये पॉलिसी उन लोगों पर लागो होगी जो कॉबल्स अब थर्ड चाइड करने का प्लान कर रहे हैं पर जो औरेडी कर चुके हैं अज जिनकी फैमिली अरडी सेटल है उन पर ये पॉलिसी बिल्कुल भी लागो नहीं हो पर क्वेस्टिन ये है कि जरूरी क्यों था अचली लॉप मैमिल के हिसाब ये स्टेप इसी लिए नेसिसरी है क्योंकि सबसे पहला सस्टेनिबल डेवलाप्मेंट के लिए अगर आज की रेट में कुछ चीज सबसे ज्यादा इफेक्टिव हो सकती है तो वह पॉपुलेशन कॉलिटी हेल्थ सर्विस अफोर्ड नहीं कर पाता है अगर ये पॉलिसी प्रॉपरली इंप्लिमेंट की जाती है तो पांच साल के उम्र से छोटे बच्चों की डेथ रेत आटोमाटिकली कम की जा सकती है वह के एक डेटा के अकॉर्डिंग आज भी ये सामने आता है कि पा और पॉर हेल्थ कंडिशन्स के बज़ से होती है और लॉमेकर्स का ये मानना है कि अगर ये पॉलिसी प्रॉपरली इंप्लिमेंट की जाएगी तो ये जो पांच साल से छोटे उम्र की बच्चों भी प्री टर्म डेथ रेत है वह आटोमाटिकली कम कर दी है अगर फीमेर्स में अभी gross fertility rate 2.1 है पर इस पॉलिसी के आजाने के बाद gross fertility rate 2030 तक 1.9 हो सकता है और लास्ट नॉट दे लीस्ट नमब 5 ओविसली इस पॉलिसी के आजाने से population काफी स्टेबलाइज हो जाएगी moving on and adding on to this जो भी public service इस policy को accept करेंगे या फिर adopt करेंगे तो उनके हिए सरकार ने काफी सारे incentives भी provide करें जैसे की number one उनके पूरे service टर्म में से उन्हें दो additional increment दिये जाएगी number two 12 महिने की maternity plus paternity leave दी जाएगी वो भी full salary के साथ and number three जो जो इस policy को adopt करेगा उन सारे employees के लिए national pension scheme का जो fund है उसमें employer का contribution 3% से add-on कर दिया जाएगा moving on इस scheme को पूरी तरीके से implement करने के लिए सरकार बहुत सारे initiatives लेने को ताया है जैसे की number one सबसे पहले सरकार एक state population fund implement करेगी number two और सारे main health centers पे maternity centers का भी setup किया जाएगा number three हर secondary school में population control एक सबसे ज्यादा compulsory subject के तौर पढ़ाया जाएगा number four contraceptive measures की accessibility बढ़ाने के लिए पूरे-पूरे efforts लगाया जाएगा number five safe abortion के लिए proper medical system और staff इंशौर किया जाएगा number six family planning program के अंडर ये सारे initiatives के अलावा और सारे initiatives भी लिये जाएगे हमारे हिसाब से कही ना कहीं ये policy का implement होना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि country की development stake पे है और अगर हम as an individual इस चीज को सुधारने के लिए एक step ले सकते है तो why not because charity always begins at home anyways we were Riddhya Singh and Krushi Singh from inside if you liked our video do not forget to like, share and subscribe to our channel also press the bell icon we will be back with some interesting and insightful videos next week or probably tomorrow until then stay tuned and stay safe